सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। इस वक्त मौजूद हूँ झारखंड के गुमला डिस्ट्रिक्ट में और आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं देश के सैनिक जो राष्ट्र की तो सेवा कर ही रहे हैं, साथ में समाज की भी सेवा कर रहे हैं। नेटवर्क मार्केटिंग की शानदार दुनिया में बेहतरीन तरीके से बल्लेबाजी कर रहे हैं और आज निकल रहे हैं शानदार ट्रेनिंग और मीटिंग के लिए नैनीताल। परिचय देना चाहूँगा आपका नाम मिस्टर लक्ष्मण महली। सर बहुत बहुत स्वागत है सर, मोस्ट वेलकम सर और जय हिंद सर।
नमस्कार सर नमस्कार नमस्कार।
देश के सैनिक को सलाम और सल्यूट सर।
जय हिंद सर जय हिंद
तो सर मेरा पहला सवाल आपसे होगा, आपसे तो कई बार मैं मुलाकात कर चुका हूँ, अभी आपकी एक वीडियो वायरल हो रही है, एक दिन के अंदर लगभग दो लाख लोगों ने आपको देखा और बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के माध्यम से भी आपके साथ बिजनेस कर रहे हैं सर।
जी। जी। हम्म हम्म।
अब मैं आपसे जानना चाहूँगा सर कि आप देश के सैनिक, यूथ, यंग, अभी युवा से पूरा देश भरा पड़ा है यूथ यंग जनरेशन से, और आप यूथ भी हैं, कहा जाता है खग जाने खगही की भाषा, तो उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे सर?
बिल्कुल सर। हम्म हम्म हम्म।
जिस तरह से आप तो जॉब कर ही रहे हैं, देश की सेवा तो कर ही रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो थक हार जाते हैं, नौकरी नहीं मिलती, तो उनका दूसरा ऑप्शन बंद हो जाता है कि अब दूसरा ऑप्शन क्या करूं, तो ऐसे लोगों के लिए कोई सर अपॉर्चुनिटी आपके पास?
बिल्कुल सर। बिल्कुल सही कह रहे हैं राघव सर। सबसे पहले तो आप आए हमारे गुमला शहर में, आपने पधारा और आज खासकर मेरा स्पेशल इंटरव्यू लेने उतना दूर से चलकर आए हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर। हाँ जी, thank you, thank you so much sir, thank you so much sir.
और मैं उन सभी व्यूअर्स से भी बोलना चाहूँगा जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, मैं उनके लिए एक मैसेज दिया था आज से कुछ साल, करीब एक कितने साल, एक साल पहले, एक साल पहले मेरी वीडियो बनी थी और मेरा वीडियो इतनी तेज़ी से वायरल हो रहा है मुझे पता भी नहीं है, ठीक है।
एक, एक साल पहले, हाँ जी सर। हाँ जी, हाँ जी,
और अगर एक दिन में दो लाख से ज़्यादा लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, यानी मेरा वीडियो पसंद कर रहे हैं लोग, मतलब मेरी बात लोगों को समझ में आ रही है तभी लोग देख रहे हैं।
हाँ जी, समझ में आ रही जी, बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो मैं उन यूथ को यही कहना चाहूँगा कि अभी देखिए जॉब का समय चला गया है, जॉब का एक दौर था जिस समय लोगों कोई बड़ी इंडस्ट्री लगती थी या किसी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए मैन पावर की जरूरत पड़ती थी तो मैन पावर रखा जाता था।
हाँ जी, हाँ जी,
अभी क्या है, मैन पावर घटाए जा रहे हैं हर जगह।
जी बिल्कुल सही बात है,
अभी कोई भी फैक्ट्री में जहाँ पे हज़ार कर्मचारी काम करते थे वहाँ पर 500 में काम चलाया जा रहा है, क्योंकि टेक्नोलॉजी आ गई।
बिल्कुल सही बात है सर।
टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांटेज आ रहा है ना, नए नए इनोवेशन हो रहे हैं, तो क्या है अपना जो एम्प्लॉय की दौर खत्म होती जा रही है।
हाँ जी,
अब कम सैलरी पर कम कम लोगों में काम करवाया जा रहा है।
बिल्कुल सही बात है
तो अब जनरेशन करेगा तो क्या करेगा, पढ़ लिख के घर में बैठेंगे, स्वाभाविक एक दूसरे से कंपटीशन होगी।
जी। हाँ जी,
कंपटीशन हम सरकार से नहीं कर रहे हैं, हम अपने आप से कर रहे हैं, एक दूसरे से कर रहे हैं, है ना।
अपने आप से कर रहे हैं, हाँ जी,
जिसके अंदर क्वालिटी होती है वो लोग अपने टॉप मेरिट में लाके अपने जॉब ले लेते हैं, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट हो।
हाँ जी,
लेकिन जो एवरेज औसत पास किया है, जिसके पास उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है या कम मार्कशीट से कम रिजल्ट से पास किया, वो कहाँ जाएंगे?
हाँ जी,
वैसे बच्चों के लिए तो कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं।
इसके लिए मैंने देखा कि एकलौता ही अपॉर्चुनिटी है, वो है direct selling.
हाँ जी sir।
Direct selling actual में बहुत बड़ा इंडस्ट्री है, जैसे फिल्म इंडस्ट्री है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, तो लोग इसके बारे में लोग बुरा भला क्यों नहीं कहते? क्योंकि इसको लोग देख रहे हैं, इसको सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, टेलीविजन पे देख रहे हैं, है ना।
सही बात है। सही बात है।
अभी डायरेक्ट सेलिंग के बारे में ना तो हमें कोई ज्ञान है, ना इसके बारे में कोई पढ़ाई हुई हमारे देश में, ना इसकी कोई एजुकेशन व्यवस्था हमारे देश में है, जबकि गवर्नमेंट को इस चीज़ की लागू करनी चाहिए प्रॉपर, है ना।
हाँ जी। करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए।
और एक दिन ऐसा भी होगा, आप जरूर देखेंगे, अगर हम इस धरती पर हैं तो आने वाला दौर में डायरेक्ट सेलिंग की पढ़ाई हमारे स्कूल और कॉलेज, कॉलेज में तो ऐसे चल रही है, लेकिन जो मिडिल क्लास है ना, यहाँ भी हमारी डायरेक्ट सेलिंग की पढ़ाई शुरू हो जाएगी।
हाँ जी। हाँ जी सर।
ये कई कंट्री में चल भी रहा है जहाँ पर डायरेक्ट सेलिंग पढ़ाई जाती है, लेकिन हमारे देश में इसकी कोई एजुकेशन नहीं है, जिसके कारण से लोग भटक गए हैं। लोग बस वही नौकरी वाला, जिसको भी पूछो तो क्या करना चाहते हो, तो I am doing the job. Sir मैंने जॉब की एक परिभाषा जानता हूँ, मैं भी जॉब करता हूँ, मैं जॉब को खराब नहीं कहूँगा, लेकिन जॉब क्या है ना, ना कब, कभी जिंदा क्या बोलते हैं ना तो मरने देगा, ना कभी अमीर बनने देगा, ना भूखा मरने देगा, ना अमीर बनने देगा, यही है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही बात है सर।
तो मैंने कई जॉब करने वालों को मैंने देखा, उनकी लाइफ स्टाइल को देखा, कोई बड़ा परिवर्तन आया नहीं। पिछले पंद्रह साल से मैं भी देश सेवा में लगा हूँ, मेरा बड़ा भाई भी फौज में ही है, उसका भी मैंने कोई खास परिवर्तन जीवन में नहीं देखा।
हाँ जी। हाँ जी।
तो मुझे ये बात लगा कि अगर मैं भी इस जॉब को करता रहूँगा और कुछ अलग करने की कोशिश नहीं किया, तो फिर मेरा बच्चा भी एक दिन ऐसे ही जॉब की तलाश में कहीं भटक रहा होगा।
हाँ जी।
और आज के समय में वही जॉब जो मैं कर रहा हूँ, जॉब मेरे बच्चों को मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
कोई गारंटी नहीं है।
तो सर यहाँ पर डायरेक्ट सेलिंग में बहुत बड़ा फ्यूचर है, बहुत बड़ा स्कोप है, क्योंकि हमारा देश युवा देश है।
युवा देश है।
हमारे देश में आज चाइना को पीछे छोड़ दिया हिंदुस्तान ने, और हमारे देश में तो बिजनेस नहीं होगा तो क्या होगा बताइए?
हाँ जी। बिज़नेस नहीं होगा तो क्या होगा?
बिजनेस किससे करते हैं?
बिल्कुल सही बात है।
बिजनेस क्या होता है? बिजनेस सर एक दूसरे से लेन देन, एक दूसरे से खरीद बिक्री होती है, उसी को तो बिजनेस कहते हैं।
आदान प्रदान करना।
अब बिजनेस को लोग गलत नजरिए से देखते हैं, उनको लगता है कि बिजनेस करना हमारे बस की बात नहीं है, ये तो शर्म का काम है। बताइए, सेल्स, दुनिया में सेल्स का प्रोफेशन सबसे अच्छा प्रोफेशन माना जाता है।
सबसे अच्छा प्रोफेशन है।
सेल्स क्या नहीं है? क्या कौन व्यक्ति सेल्स नहीं कर रहा है? जॉब करने वाला क्या सेल्स नहीं करते?
करते हैं, बिल्कुल करते हैं।
जॉब करने वाले भी तो समय का सेल्स कर रहे हैं।
जी।
वो जा रहे हैं रोज दिन किसी को दस बारह घंटा अपना समय दे रहे हैं, यानी समय को सेल कर रहे हैं, समय के बदले उनको पैसा मिल रहा है।
समय को सेल कर रहे हैं।
यस या नो?
जी, बिल्कुल सही बात सही बात है।
साथ ही साथ उनका एफर्ट, टैलेंट, नॉलेज, सब डिग्री सब खरीदा जाता है, तब जाकर लोग काम करवाते हैं।
जी।
सर हमारे पास, हम मैन पावर रखने के पास हमारे पास इतने पैसे नहीं है, हम किसी को मैन पावर के रूप में रख नहीं सकते, है ना सर? जिस वजह से हम लोगों को काम नहीं करवा सकते अपने लिए, इसलिए हम लोग दूसरे की नौकरी करने जा रहे हैं।
सही बात है सर। हाँ जी सर।
लेकिन सर ये जॉब कब तक चलेगी? जॉब तो हमारे पीढ़ी में भी हमारे दादा परदादा भी तो करते आए हैं वही काम।
जी, बिल्कुल सही बात है।
अगर वो काम हम भी वही काम करते रहे तो सीधी बात है जो हमारे दादा परदादा का जो हुआ वही हमारा होगा। तो सीधी सीधी बात है कि आज हमें जॉब, जॉब प्रोफेशन के अगर में हैं हम लोग, तो जॉब को नहीं खराब कहूंगा, लेकिन जरूर आप बिजनेस करें।
हाँ जी।
मतलब आपका
सर एक एक सवाल और करना चाहूँगा सर कि आपके साथ तो बहुत सारी नारी शक्ति हैं जो आपके साथ काम कर रही हैं। वुमेन एम्पावरमेंट को कैसे और मजबूत किया जाए, उनको कैसे लेकर के इस बिज़नेस के अंदर आएँ? क्योंकि बहुत तरह तरह की भ्रांतियाँ होती, पुरुषों के साथ बिजनेस नहीं करना है, महिलाओं को अलग करना, सिक्योरिटी नहीं है। तो क्या डायरेक्ट सेलिंग वो सिक्योरिटी प्रदान करती है? क्या डायरेक्ट सेलिंग में महिलाएं स्वतंत्र हैं, सुरक्षित हैं और सुरक्षित के साथ साथ वो बिजनेस को आगे बढ़ा सकती हैं?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं सर। खासकर देखा जाए तो हमारे समाज में कहावत है, लड़कियों को बाहर मत भेजो। लेकिन आज लड़कियां कहीं घर में नहीं है, लड़कियां आज बाहर में भी हैं, चंद्रमा भी, भी हैं और हमारे देश के राष्ट्रपति भी आज महिलाएं ही हैं।
हाँ जी। महिलाएं हैं,
महिला वो काम कर सकती है सर जो पुरुष नहीं कर सकते।
पुरुष नहीं कर सकता, बिल्कुल सही बात है।
समझ में आ रहा है? तो मैं ये कहूंगा कि महिलाओं को आज़ादी दिया जाए, काम करने का छूट दिया जाए। महिलाएं बहुत कुछ कर सकती हैं। उनको क्या लगता है, जब तक वो माँ बाप के पल्ले में पलती है तब तक वो क्या है, वो घर की क्या होती है, एक घर का क्या बोले उसको, लेकिन हाँ, नहीं हाउस वाइफ तो नहीं होती, लेकिन माँ बाप के घर में होते हैं तो उनको एक छूट मिलती है, वहां पर पढ़ सकती है, वो जा सकती है।
हाँ जी। हाउस वाइफ टाइप। हाँ जी।
लेकिन जैसे ही शादी होता है फिर वो दूसरे घर में जाती है, बहू बन जाती है, फिर उसके अंदर में बहुत सारे टर्म्स लग जाते हैं, टर्म कंडीशन हो जाते हैं कि आपको जाना नहीं है, किसी से बात करना नहीं है, ये सारी चीज़ें हो जाती है। <coughs> सॉरी, थोड़ा गला पकड़ लिया मेरा।
हाँ जी।
तो महिलाएं इस वजह से उनका अपना टैलेंट नहीं दिखा पाती, क्योंकि उसको बस किचन से सीमित है और बच्चों तक सीमित रह जाती है, घर का काम में सीमित रह जाती है। वो कुछ करना तो चाहती है जिंदगी में, लेकिन उनके लिए कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है, है ना सर?
हाँ जी, हाँ जी, सही बात है।
और बहुत सारी महिलाएं अभी भी हैं जो जॉब में जाती हैं, उनके पति कुछ नहीं बोलते, प्रॉपर जॉब में जा रही है, पाँच बजे सुबह नौ बजे पाँच बजे लौट के आ रही है, जा रही है।
जी बिल्कुल सही है। अच्छा सर, आपके पास तो हेल्थ सेक्टर का काम है ना सर, आयुर्वेद को आप जन जन तक ले जाते हैं, तो ये तो बड़ी अच्छी बातें हैं, ये तो हर किसी को करना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल सर। सर हमारा काम सर वो काम है, इतना पवित्र काम है और मुझे लगता है दुनिया का सबसे अच्छा काम है ये, क्योंकि दुनिया में पाप बहुत हो रहे हैं, लेकिन सर ये धर्म कमाने का काम है, ये पुण्य कमाने का काम है।
हाँ जी।
किसी रोगी को जो घर में पीड़ित है, बेड बिस्तर पे है, अगर उसको हम आयुर्वेद में लेकर आ रहे हैं, केमिकल से छुटकारा दिला रहे हैं, अंग्रेजी दवा से मुक्ति दिला रहे हैं, और भारत की जो हमारी आयुर्वेद पद्धति है उसको हम लोगों के घर तक पहुंचा रहे हैं, तो कोई गलत काम तो है ही नहीं है।
हाँ जी सर। सर एक बड़ी खुशी की बात है सर कि अभी आप जो जॉब कर रहे हैं वहाँ से तो चालीस पचास साठ हज़ार रुपये कमा ही रहे हैं, साथ में अभी आपका इसी वीक या फिर इसके पहले अभी हाल फिलहाल आपका पचास हज़ार का चेक बना हुआ है, सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा, वो भी बहुत सारे लोगों ने देखा, खास करके मैं भी देखा, तो उसके लिए बिग कॉन्ग्रेचुलेशन सर, बहुत बहुत बधाई हो।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको।
तो सर उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे सर? एक तो आप काम कर ही रहे हैं, दूसरी तरफ भी आपके साथ ये चीज़ हो रही है और साथ में टीम में भी अचीवमेंट्स आ रही है सर।
देखिए सर, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जॉब से एक लिमिट इनकम होती है और उसी से घर चलाना पड़ता है, बच्चे भी पालने पड़ते हैं, उनको पढ़ाना लिखाना भी पड़ता है, सारी चीज़ें उसी से करने पड़ते हैं।
हाँ जी।
और वो पैसा उतना ही होता है जितना कि 10 15 20 दिन के बाद वो सारे पैसे खत्म हो जाते हैं, फिर हमें अगले महीने की इंतजार करनी पड़ती है।
जी।
और दुनिया में हर इंसान को चाहिए सर पैसा, तो बड़े बड़े धन कुबेर आज भी अपने धन को बढ़ाने में लगे हुए हैं, तो हम लोग किस खेत की मूली हैं?
सही बात है, सही बात है सर,
हमारे पास तो एक थोड़ा सा पैसा है सर, है कि नहीं?
सही है सर,
आज अगर आज जियो का मालिक है, देख लीजिए मुकेश अंबानी, तो आज जियो का नेटवर्क आज भी लगा रहा है, जहां जहां जियो नहीं पहुंचा वहां जियो पहुंचाने में लगे हुए हैं। यहां तक कि अपना देख लीजिए अभी टॉपअप भी अपना उसका रेट बढ़ा दिए, क्यों?
सही बात है। हाँ जी।
पैसे की आवश्यकता उनको, रेट बढ़ा दिए।
जी।
लेकिन हमारे पास ऐसा नेटवर्क है उनके पास कि हमको पैसा देना पड़ेगा। आप उसके साथ सवाल नहीं कर सकते कि रेट क्यों बढ़ा दिया, इस्तेमाल करना बंद कर दो जियो, क्यों सर?
देना पड़ेगा। हाँ जी। जी। सही बात है।
लेकिन वो रिक्वायरमेंट है, वो आपको करना पड़ेगा।
नहीं तो उसके बगैर ये मोबाइल चलने वाला नहीं है। तो सर हम भी उसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं।
सही बात, बिल्कुल सही।
डायरेक्ट सेलिंग लोगों की ज़रूरत बन जाएगी, ज़रूरत बन जाएगी।
ज़रूरत बन जाएगी। और और ये भी सुनने में आता है कि आज डायरेक्ट सेलिंग में देश के बहुत सारे सैनिक जो अभी सेवा करते हुए इस, इस समाज की सेवा में लगे हैं और जो सेवा से निवृत्त हो गए हैं वो भी इसमें काम कर रहे हैं सर।
हम्म हम्म। बिल्कुल सर, मैं कहता हूँ ये आखिरी मौका है सर, ये एक लाखरी चांस है। यहाँ पर लोग बाय चांस आते हैं, लेकिन बाय चॉइस इस इंडस्ट्री में लोग काम करते हैं, अनजाने में आते हैं, है ना।
जी। जी।
या तो हमारे चाहने वाला रिश्तेदार लेके आता है ये बिजनेस और हमें ले जोड़ देता है बिजनेस में, कोई हमारा दोस्त लेके आता है और हम सबकी निगाहों से देखते हैं कि गलत रास्ते में लेके जा रहा है।
हाँ जी सर।
एक्चुअल में लोगों को लगता है ना सर कि हमारा मनी सर्कुलेशन चिटफंड लेके आया हमारा पैसा डुबा देगा, ठीक है सर। लेकिन ये प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है। चिट फंड की जमाना चला गया, चिट फंड जब दौर था तब चल रही थी, अभी डायरेक्ट सेलिंग लीगल कंपनियां चल रही है और गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अंदर चल रही है।
जी। हाँ जी सर।
ये कभी मनी सर्कुलेट नहीं करती, ये प्रोडक्ट प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, लोगों की प्रोडक्ट जो रिक्वायरमेंट है लोगों के घर तक सर्विस देती है और वो हम एक दूसरे का डायरेक्ट सेलर हम लोगों के घर तक प्रोडक्ट सर्विस देते हैं, तब उससे हमारा कमीशन जनरेट होता है, वो कमीशन आता है।
हाँ जी सर। हाँ जी सर।
कमीशन कमीशन तो सब जगह कमीशन के काम होते हैं, तो कमीशन लेना कोई गलत बात तो नहीं है।
हाँ जी, हर जगह हर जगह।
हम काम कर रहे हैं उसके बदले कमीशन मिल रहा है।
कोई गलत बात नहीं। सही बात है सर। तो साथियों देख रहे हैं आज झारखंड के गुमला डिस्ट्रिक्ट में मेरी मुलाकात और बातचीत देश के सैनिक से हो रही, जिनका नाम मिस्टर लक्ष्मण महली है। तो सर से मिलके बड़ा अच्छा लगा। सर का नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप भी झारखंड के गुमला से हैं, झारखंड से हैं, यूपी, बिहार, भारत के किसी भी कोने से हैं तो कॉल करें, बातचीत करें। अगर आप भी बिजनेस करना चाहते हैं जरूर संपर्क करें। सर आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा सर।
धन्यवाद।